एक Junction Field Effect Transistor के तीन टर्मिनल्स होते हैं। एक होता है इसका GATE terminal, दूसरा होता है इसका ड्रेन टर्मिनल और तीसरा होता है इसका source terminal. यहां पर GATE और सोर्स को दो अलग अलग तरीके से कनेक्ट किया जा सकता है और सोर्स और ड्रेन को कनेक्ट किया जाता है जिससे कि ड्रेन के थ्रू करंट फ्लो करता है, जिसे कि ड्रेन करंट कहा जाता है। तो GATE और सोर्स को दो तरीके से हम इसे कनेक्ट कर सकते हैं। एक तो अगर GATE और सोर्स को आप डायरेक्टली कनेक्ट कर दें, जिसमें कि इन दोनों के बीच का कोई पोटेंशियल डिफरेंस ही ना हो, GATE भी जितना पोटेंशियल में रहेगा सोर्स भी उतना ही पोटेंशियल में रहे, तो ये तो एक तरीका हो गया। दूसरा तरीका ये है कि GATE और सोर्स को जोड़ते हुए बीच में एक बैटरी जोड़ दें। और साथ ही साथ ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये जो GATE terminal है ये लोअर पोटेंशियल में रहे और ये source terminal higher potential में रहे। आज के इस वीडियो में हम इसी मुद्दे पे बात करेंगे कि जब GATE और सोर्स को कुछ इस तरह से जोड़ा जाए कि GATE terminal जो है लोअर पोटेंशियल और सोर्स हायर पोटेंशियल में रहे, तो फिर Junction Field Effect Transistor किस तरह से काम करता है। देखिए, लास्ट वीडियो में हमने Junction Field Effect Transistor के वर्किंग पे बात किया था, बेसिक फंक्शनिंग जो है उस पर बात किया था, इसके कंस्ट्रक्शन पे भी बात किया था और साथ ही साथ हमने ये देखा था कि जब GATE और सोर्स को डायरेक्टली कनेक्ट कर दिया जाए, that mean दोनों अगर सेम पोटेंशियल में रहे तो ये कैसे काम करेगा। थोड़ा सा अगर यहां पर रिवीजन हो जाए तो आपको ये जो टॉपिक है ये बेहतर समझ में आएगा। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो GATE और सोर्स को कर देते हैं कनेक्ट, जो हमने लास्ट वीडियो में देखा था। सो हमने कर दिया इसे कनेक्ट। देखिए, ये जो Junction Field Effect Transistor है इसका कंस्ट्रक्शन भी थोड़ा बहुत देख लेते हैं कि इसमें दो तरह का, दो टाइप का मटेरियल होगा, डेफिनेटली एन टाइप और पी टाइप। हम रेफरेंस के तौर पे N channel N channel J F E T मान रहे हैं, मतलब ये जो चैनल होगा ये चैनल एन टाइप मटेरियल से बना हुआ होगा और इस जगह पे और इस जगह पे पी टाइप मटेरियल से ये जो सेक्शन है ये बना हुआ होता है। तो ऑब्वियसली यहाँ बीच में जो है ये यहाँ पर बनता है डिप्लीशन लेयर। तो हमने सबसे पहले तो GATE और सोर्स को कनेक्ट कर दिया। GATE और सोर्स को कनेक्ट करते साथ, चलिए उससे पहले मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि ये पी टाइप मटेरियल से बना हुआ है, ये पी टाइप है और ये एन टाइप है। अब क्या है, हमने इसे सीधा जोड़ दिया GATE और सोर्स को। अब हमें सोर्स और ड्रेन को भी जोड़ना है, तो सोर्स और ड्रेन को हम जोड़ेंगे और बीच में लगा देंगे एक बैटरी, जिससे जिसके कारण कि यहां पर ड्रेन ड्रेन करंट जो है इसी के कारण फ्लो करेगा। तो हमें यहाँ पर कनेक्ट करना है एक बैटरी, ड्रेन को हायर पोटेंशियल में रखना है और सोर्स को लोअर पोटेंशियल में। सो ये इसका नेगेटिव टर्मिनल बैटरी का, ये इसका पॉजिटिव टर्मिनल। और साथ ही साथ हम क्या करते हैं, यहाँ पर इसे कर देते हैं ग्राउंड। अब देखिए GATE और सोर्स सेम पोटेंशियल में है और ड्रेन जो है सोर्स के रेस्पेक्ट में हायर पोटेंशियल में है, तो ऑब्वियसली यहाँ से करंट का फ्लो होता है। जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स इस डायरेक्शन में फ्लो करता है। अब यहाँ पर जो देखने वाली बात थी, लास्ट वीडियो में हमने ये देखा था कि जैसे ही ऐसे इसे कनेक्ट किया जाता है तो ये जो डिप्लीशन रीजन है, ये डिप्लीशन रीजन चौड़ा हो जाता है। इसके पीछे का रीजन ये है कि जब ये बैटरी कनेक्टेड नहीं था तो इन पॉइंट्स का जो पोटेंशियल था वो जीरो था। जैसे ही बैटरी को कनेक्ट कर दिया गया तो ये सारी जगह जो है ये हायर पोटेंशियल में आ गया। That mean कि ये जो है पी साइड जो है जो कि जीरो वोल्ट में है और ये कुछ हायर वोल्ट में है। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं तीन वोल्ट में है और ये जीरो वोल्ट में है पी साइड, तो यहाँ पर रिवर्स बायस हो रहा पी और एन के बीच। और ये रिवर्स बायसिंग पोटेंशियल जो है, जो कि ऑब्वियसली तीन वोल्ट का होगा रिवर्स बायसिंग वोल्टेज, तो इसके कारण ये डिप्लीशन रीजन जो है ये चौड़ा हो जाता है। ऊपर की तरफ ज्यादा चौड़ा होता है, नीचे की तरफ कम चौड़ा होता है। लास्ट वीडियो में हमने ये देखा था, क्योंकि ऑब्वियसली पोटेंशियल जितना नीचे जाएंगे ये ड्रॉप करते जाएगा, यहाँ पर इसे पहुंच के जीरो होना है। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर वन वोल्ट है तो यहाँ रिवर्स बायस जो वोल्टेज है वो कम है, इसीलिए डिप्लीशन रीजन जो चौड़ा होता है ऊपर से चौड़ा होता है और नीचे पतला रहता है। कुछ इस तरह से डिप्लीशन रीजन बनता है। और जैसे ही इस वोल्टेज को बढ़ाया जाता है, इसे नाम दे देते हैं, यहाँ पर जैसे ही वोल्टेज को बढ़ाया जाता है, ये हो गया वी डी डी। सो जैसे ही वोल्टेज को बढ़ाया जाता है तो ये चूंकि यहाँ का पोटेंशियल बढ़ता है तो ये और चौड़ा होता है डिप्लीशन रीजन। चौड़ा होते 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 एक समय ऐसा आता है कि दो डिप्लीशन रीजन जो है ये नियरली एक दूसरे को टच कर लेता है। नियरली नियरली क्यों, पूरा क्यों बंद नहीं हो जाता है चैनल? क्योंकि यहां देखे, यहां पी साइड से कुछ होल्स यहां डिप्लीशन रीजन में ऐसा ट्रांसफर होता है, एन साइड से फ्री इलेक्ट्रॉन यहां ऐसा ट्रांसफर होता है, तब जाके ये डिप्लीशन रीजन बनता है। अब यहां पर ऑब्वियसली कुछ पॉजिटिव चार्जेस यहां पर एक्यूमुलेट हो जाता है और इस साइड में नेगेटिव चार्जेस। सिमिलरली यहां भी नेगेटिव चार्जेस और यहाँ पॉजिटिव चार्जेस एक्यूमुलेट हो जाता है। इन दोनों में, इन दोनों साइड्स में इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन होता है, जिसके कारण कि ये एक दूसरे को टच नहीं करता है। लेकिन एक समय आता है कि जब ये लगभग एक दूसरे को लगभग टच कर लेता है, उस समय या फिर उस समय के बाद करंट का फ्लो जो है वो और नहीं बढ़ता है, करंट का मैग्नीट्यूड और नहीं बढ़ता है, और इस वोल्टेज को हम पिंच ऑफ वोल्टेज कहते हैं। यहाँ पर इस केस में जो भी वी डी डी होगा, जबकि पिंच ऑफ वोल्टेज उसे हम कहेंगे। तो यहां से अब देखिए, अगर हम अगर हम वी जी एस जो कनेक्ट कर रहे हैं बीच में अगर बैटरी लगा देते हैं तो फिर क्या होने वाला है। सबसे पहले तो देखें कि इसे तो सबसे पहले काट देते हैं, इसे इसे तो हटा ही देते हैं। अभी मान ले कि ये नहीं है, अभी ये बैटरी है ही नहीं। हम क्या कर रहे हैं, वी जी एस को जोड़ रहे हैं, बीच में एक बैटरी लगा रहे हैं, GATE बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल और ये पॉजिटिव टर्मिनल। इससे होगा क्या, देखिए यहां पर ये सोर्स और GATE जो है इन दोनों के बीच एक पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस, और साथ ही साथ ये GATE जो है ये लोअर पोटेंशियल में रहेगा। मान लेते हैं ये जो बैटरी है ये एक वोल्ट का है, वन वोल्ट का बैटरी है। सो वी जी एस जो होगा, वी जी एस ये नेगेटिव वन वोल्ट होगा। यहां पर ये जो है ये बैटरी नहीं लगा हुआ है, ये ध्यान रखें। तो आप ये पाएंगे, यहां से मैं ये जीरो वोल्ट हटा देता हूं, सो आप यहां से ये पाएंगे कि अगर ये बैटरी लगा हुआ नहीं होता, ये वाला बैटरी अगर लगा हुआ नहीं होता तो डिप्लीशन रीजन कुछ ऐसा बनता। लेकिन चूंकि ये साइड जो है पी साइड लोअर पोटेंशियल में और ये एन साइड हायर पोटेंशियल में आ जाएगा, क्यों? क्योंकि ये बैटरी लगा हुआ है, इसके कारण ये जो डिप्लीशन रीजन है ये चौड़ा हो जाएगा। मैं फिर से बता रहा हूं, मान ले ये बैटरी लगा हुआ नहीं है, अभी भी लगा हुआ नहीं है। सो अब यहां पर ये जो डिप्लीशन रीजन है ये डिप्लीशन रीजन चौड़ा हो गया। किसके कारण चौड़ा हुआ? ये चौड़ा हुआ ये जो G और S के बीच जो बैटरी लगा हुआ है उसके कारण। सो अब ये जो डिप्लीशन रीजन है शुरू से ही थोड़ा ज्यादा चौड़ा रहेगा यहां पर। अब अगर आप यहां पर D that mean drain और सोर्स के बीच बैटरी लगाते हैं तो ऑब्वियसली धीरे धीरे यह जो है डिप्लीशन रीजन ऊपर की तरफ चौड़ा होगा। चूंकि पहले से ही ये बैटरी लगा हुआ है और चूंकि पहले से ही G जो है लोअर पोटेंशियल में और S जो है हायर पोटेंशियल में है, जिसके कारण पहले से ही डिप्लीशन रीजन चौड़ा हो रखा है, ज्यादा चौड़ा हो रखा है, तो ऑब्वियसली ये जो पिंच ऑफ वोल्टेज है जहां पर कि डिप्लीशन रीजन एक दूसरे को लगभग टच कर देगा, ये पिंच ऑफ वोल्टेज पहले ही पहुंच जाएगा।
अगर ये बैटरी लगा हुआ नहीं है, मान ले ये बैटरी लगा हुआ नहीं, तो वी डी डी को मान लेते हैं फॉर एग्जांपल तीन वोल्ट होना होता तब जाके पिंच ऑफ वोल्टेज होता, या फिर तीन वोल्ट का पिंच ऑफ वोल्टेज अगर होता। तो अब अगर मान ले कि आपने ये बैटरी लगा दिया है जिसके कारण पहले से ही डिप्लीशन रीजन चौड़ा है, तो अब वी डी डी को तीन वोल्ट होने की जरूरत नहीं है, उससे पहले ही अब पिंच ऑफ वोल्टेज मिल जाएगा। So less than three volt में ही अब पिंच ऑफ वोल्टेज हमें मिल जाएगा। और एक मुद्दा यहां पर कि अगर ये बैटरी नहीं है तो फिर देखिए चैनल जो है रिलेटिवली चौड़ा रहेगा, बैटरी नहीं है तो चैनल रिलेटिवली चौड़ा रहेगा। बैटरी यहां कनेक्ट करने से जी को, GATE को लोअर पोटेंशियल में और एस को हायर पोटेंशियल में रखने से ही ये जो डिप्लीशन रीजन है चौड़ा हुआ है, तो चैनल नैरो हुआ है। तो अगर ये बैटरी नहीं रहता है तो चैनल ज्यादा चौड़ा रहता है। चैनल का चौड़ा होने का मतलब है कि रेजिस्टेंस का रिलेटिवली कम होना। तो जैसे ही आप बैटरी लगा देंगे तो रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। अब अगर आप इसका जो वोल्टेज करंट कैरेक्टरिस्टिक्स है इसे ड्रॉ करते हैं, लास्ट वीडियो में हमने ड्रॉ किया था इसे, तो यहाँ पर इस वीडियो में हम क्या करेंगे, अलग अलग GATE सोर्स जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसके कारण कैसा ये ग्राफ बनेगा वो भी देख लेंगे। तो ये जो एक्स एक्सिस है ये रिप्रेजेंट कर रहा है वी डी डी को, और ये जो वाई एक्सिस है ये ड्रेन करंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ड्रेन करंट। सो, हमने लास्ट वीडियो में भी देखा था कि यहाँ पर क्या होगा, शुरू में जब वी डी डी ज़ीरो रहेगा तो करंट का फ्लो नहीं होगा। सबसे पहले हम बात करेंगे जब ये जो GATE सोर्स पोटेंशियल डिफरेंस है ये नहीं है, या फिर वी जी एस जब ज़ीरो होगा, ज़ीरो वोल्ट का होगा। उस समय हमने देखा था कि वोल्टेज जो है बढ़ाते साथ करंट बढ़ते जाएगा, करंट बढ़ते जाएगा, बढ़ते जाएगा, और बढ़ते बढ़ते एक समय ऐसा आएगा कि ये पिंच ऑफ वोल्टेज मिलेगा इसे, और पिंच ऑफ वोल्टेज के बाद करंट जो है ये कांस्टेंट हो जाता है। ये जो कर्व है ये ये रिप्रेजेंट कर रहा है वी जी एस जब जीरो है तब करंट और वोल्टेज के बीच, वी डी डी के बीच का रिलेशन। अब अगर हम वी जी एस को नेगेटिव वन वोल्ट करते हैं तो हमने दो चीजें देखा था, एक तो पिंच ऑफ वोल्टेज पहले हिट करेगा और दूसरा कि रेजिस्टेंस ज्यादा होगा। रेजिस्टेंस ज्यादा होने का मतलब कि सेम पोटेंशियल डिफरेंस में, सेम वी डी डी में कम करंट फ्लो करेगा। ये जो ये जो लाइन है, ये वाला लाइन, इसका स्लोप कम होगा। सो, अब का केस जो है ये V G S is equal to one volt. So ये कुछ ऐसा ऐसा चलेगा, कुछ ऐसा।
सो, यहां पर अब पिंच ऑफ वोल्टेज हो गया इसका V G S is equal to negative one volt, negative one volt. अब अगर नेगेटिव टू वोल्ट किया जाए, सो नेगेटिव टू वोल्ट करते ही करते ही रेजिस्टेंस और बढ़ जाएगा और पिंच ऑफ वोल्टेज भी पहले हिट करेगा। इसके बाद करंट ये जो है कांस्टेंट हो जाएगा। सो ये V G S is equal to negative two volt है। आप ध्यान दें, अगर V G S जब जीरो था तब अगर पिंच ऑफ वोल्टेज जो है ये अगर तीन वोल्ट का था, तीन वोल्ट में V D D का वैल्यू जब तीन वोल्ट हुआ तब अगर पिंच ऑफ सिचुएशन आता है, पिंच ऑफ कंडीशन आता है, तो उस केस में आप ये पाएंगे कि अगर शुरू में ही हम G और S के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस तीन वोल्ट का बना देते हैं तो ऑब्वियसली हमें शुरू में ही पिंच ऑफ वोल्टेज मिल जाएगा। V D D का वैल्यू कुछ भी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमने V G S को ही इतना बना दिया है कि पिंच ऑफ सिचुएशन मिल गया है। सो, उस केस में उस केस में शुरू से ही ये जो डिप्लीशन रीजन है, ये डिप्लीशन रीजन लगभग एक दूसरे को टच करके रखेगा और उस केस में जो V D D है उसका कुछ खास रोल होगा नहीं, शुरू से ही करंट का फ्लो यहां पर रुका हुआ रहेगा। सो, उस केस के लिए जब V G S जो है इस एग्जाम्पल के हिसाब से जब तीन वोल्ट का होगा तो ये जो ग्राफ है कुछ ऐसा होगा। सो, ये है V G S is equal to negative three volt. So हमने ये देखा था कि ये पिंच ऑफ वोल्टेज है जब V G S zero है, ये वाला वोल्टेज जो है पिंच ऑफ वोल्टेज है जब V G S जो है ये जीरो है। सिमिलरली ये जो है ये पिंच ऑफ वोल्टेज है जब V G S negative one volt का है, ये पिंच ऑफ वोल्टेज है जब V G S negative two volt का है, और ये है पिंच ऑफ वोल्टेज जब V G S negative three volt का है। अब अगर यहाँ सारे पिंच ऑफ वोल्टेजेस को हम कनेक्ट करते हैं इस ग्राफ में, ये एक पिंच ऑफ वोल्टेज है यहाँ और यहाँ और यहाँ, इन पॉइंट्स को अगर हम कनेक्ट करते हैं कुछ ऐसे, तो यहाँ पर ये जो रीजन रहेगा, ये रीजन, इस रीजन को ओहमिक रीजन कहा जाता है। सो ये जो रीजन है ये ओहमिक रीजन है, ओहमिक रीजन। क्यों ओमिक रीजन? क्योंकि यहां पर देखिए करंट करंट और वोल्टेज जो है ओम्स लॉ के हिसाब से यहां पर चल रहा है। आप देखिए यहां पर ये स्ट्रेट लाइन है, यहां इसका स्लोप जो है इस इस कर्व का जो इस ग्राफ में ये जो इसका स्लोप है, ये स्लोप रिप्रेजेंट करता है कि कितना रेजिस्टेंस है। अब ये जो है जहां पर कि करंट सैचुरेटेड हो गया है, इस रीजन को कहा जाता है active region. So active region, JFET का एक्टिव रीजन। हमने इससे पहले लास्ट वीडियो में ये देखा था कि अब अगर आप वोल्टेज को काफी बढ़ा देते हैं, काफी बढ़ा देते हैं तो यहां पर ये जो है यहां ब्रेकडाउन होता है। सो आगे चल के यहां ब्रेकडाउन हो जाता है। सो वो जो रीजन होगा, वो जो रीजन है उस रीजन को कहा जाता है ब्रेकडाउन रीजन। सो यहां इसके इस तरफ का जो रीजन है, ये रीजन जो है, ये रीजन मैं नीचे लिख देता हूं, ये वाला जो रीजन है ये ब्रेकडाउन रीजन है, ब्रेकडाउन रीजन। और ये वाला जो रीजन है इस रीजन को कहा जाता है कट ऑफ रीजन। सो ये हो गया कट ऑफ रीजन। यहां पर एक और बात मैं आपको बता देता हूं कि ये जो है ये जंक्शन फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर, अगर आप इस पूरे ग्राफ को ध्यान से देखें तो आप ये पाएंगे कि V G S, V G S का वैल्यू चेंज करते हुए हम इस जंक्शन फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर के रेजिस्टेंस को कंट्रोल कर सकते हैं। अलग अलग V G S के लिए देखिए इसका रेजिस्टेंस जो है ये अलग अलग होगा। ये स्लोप इंडिकेट करता है कि इसका रेजिस्टेंस कितना है। आप V G S को ज्यादा से ज्यादा नेगेटिव बनाएं तो इसका रेजिस्टेंस ज्यादा से ज्यादा होता है। इसीलिए इस तरह के रेजिस्टेंस को कहा जाता है वोल्टेज कंट्रोल्ड रेजिस्टेंस। यहां पर रेजिस्टेंस को ये जो V G S voltage है ये कंट्रोल कर रहा है। तो फिर इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। अब जाते जाते मैं आपको बता दूं कि B S C के लिए जो फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर्स के वीडियोस बन रहे हैं उसे जिस playlist पे रखा जाएगा उस playlist का लिंक आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पर आप क्लिक करके सारे वीडियोस को देख सकते हैं। तो I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में अगले मुद्दे के साथ। तो तब तक के लिए खुश रहें। Good bye.